हेलो दोस्तों, स्वागत है आज के वीडियो में। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि LTspice में एक न्यू लाइब्रेरी, कस्टमाइज लाइब्रेरी हम कैसे ऐड कर सकते हैं और स्टैंडर्ड लाइब्रेरी को कैसे एडिट कर सकते हैं। तो हम ज़्यादा देर नहीं करेंगे, हम चलते हैं वीडियो पर और वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो हम चलते हैं, ये LTspice का आ, हमने सॉफ्टवेयर ओपन किया है। तो लाइब्रेरी को ऐड करने के लिए हम फाइल पर क्लिक करेंगे जब आप इस पेज पर रहेंगे। तो फाइल पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ देखिए न्यू लाइब्रेरी का ऑप्शन आता है। यहाँ पर तीन टाइप के कंपोनेंट हैं, कैपेसिटर, इंडक्टर, रजिस्टर। तो हम यहाँ पे तीनों में से किसी को भी ऐड कर सकते हैं और तीनों के लिए सेम प्रोसेस है। तो कैपेसिटर पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कैपेसिटर पे एक इस तरीके की विंडो आपको दिखाई देगी जिसमें कुछ पैरामीटर्स हैं, लाइक जो हमको एंट्रीज फिल करने रहेंगे इसमें capacitance, manufacturer, part number, type, voltage, IRMS means current, series resistance and series inductance. यहाँ पे मैन्युफैक्चरर, पार्ट नंबर और टाइप ये ऑप्शनल हो सकते हैं, लेकिन अगर आप इनको डालते हैं तो आपके लिए वेल एंड गुड रहेगा। तो देखते हैं हम, इसके लिए हमको पता होना चाहिए कि हम कौन सा कैपेसिटर ऐड कर रहे हैं, उसकी क्या वैल्यूज़ हैं। तो इसके लिए हम जाते हैं कैपेसिटर की डेटा शीट पे, जो कि आपको किसी भी साइट पे मिल जाएगी। तो मैंने इसको जैसे माउज़र की साइट से लिया हुआ है। यहाँ पे एक कैपेसिटेंस की कैपेसिटर की डेटा शीट डाउनलोड की है, जो कि फिल्म कैपेसिटर है, मेटलाइज्ड प्रो पॉलीप्रोपिलीन फिल्म कैपेसिटर है। तो यहाँ पे मैं कोई भी एक कैपेसिटर लेता हूँ जो कि मैं ऐड करता हूँ। सपोज मैं लेता हूँ थ्री माइक्रोफेराड का और उसके पैरामीटर्स कुछ इस तरीके से हैं। थ्री माइक्रोफेराड ये उसका डायमेंशंस है। यहाँ पर ये ऑर्डर कोड, इसको आप पार्ट नंबर बोल सकते हैं। हम इसमें हम एज अ पार्ट नंबर डालेंगे अपने लाइब्रेरी में। यहाँ पे आई I R M S है, हम 85 डिग्री पर लेते हैं क्योंकि यहाँ पर 85 डिग्री पर आ, हमारा वोल्टेज भी दिया हुआ है, तो 85 डिग्री पर लेके लेके सिलेक्ट करते हैं। तो I R M S यानी करंट कितना है, इसके बाद रेजिस्टेंस कितना है और फिर बाद में देखते हैं हम इंडक्टेंस कितना है। तो हम ये ऐड करते हैं। तो सपोज ये आ, सबसे पहले जो हमारी फील्ड रहेगी, हम यहाँ पर ऐड करने के लिए हम राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने पर हमको ऑप्शन आएगा ऐड का। ऐड करने के लिए सबसे पहला फील्ड रहेगा मैन्युफैक्चरर। मैन्युफैक्चरर आप यहाँ देख सकते हैं कि टीडीके है, टीडीके, ओके। सो हम मैन्युफैक्चरर टाइप करेंगे टीडीके। पार्ट नंबर, हम पार्ट नंबर ले लेते हैं यहाँ पर इसको कॉपी करते हैं। पार्ट नंबर टाइप किस तरीके से है, क्या टाइप है इसका, तो फिल्म कैपेसिटर बोल सकते हैं आप। फिल्म कैपेसिटर ऐड करता हूँ। कैपेसिटेंस कितना है, थ्री माइक्रोफेराड है। ऑलरेडी माइक्रोफेराड में वैल्यू है थ्री माइक्रोफेराड। यहाँ पर हम देखेंगे करंट है सिक्स पॉइंट सेवन एम्पियर। यहाँ पर ओके वोल्टेज वोल्टेज दिया है, वोल्टेज हमारा है यहाँ पर one eleven hundred volt DC, तो ये हम इलेवन हंड्रेड फिल करेंगे। I R M S, I R M S है यहाँ पर सिक्स पॉइंट सेवन जो कि एम्पियर में, करेक्ट, सिक्स पॉइंट सेवन एम्पियर। यहाँ पर रेजिस्टेंस दिया है नाइन पॉइंट सेवन मिली ओम और हमको यहाँ पर इक्विवेलेंट सीरीज रेजिस्टेंस डालना है ओम में। ओके, तो आप जानते ही हैं ओम, मिली ओम को ओम में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं हम। यहाँ पे देखिए बेसिक हम कैलकुलेटर में जाएंगे, हमारे पास वैल्यू है नाइन पॉइंट सेवन, जो मिली ओम है उसको डिवाइड कर देंगे थाउजेंड से, तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी zero point zero zero nine seven. क्योंकि यहाँ पर ओम में दिया है इसलिए हमको कन्वर्ट करना पड़ रहा है zero point zero zero nine seven ohm. Okay, और यहाँ पे पैरास, पैरासिटिक सीरीज इंडक्टेंस है जो कि नैनो हेनरी में दिया है इधर पर, और यहाँ पे भी हमको नैनो हेनरी में है जो कि वैल्यू है ट्वेंटी नैनो हेनरी, तो यहाँ पे ट्वेंटी नैनो हेनरी हम कर ऐड कर देंगे और ओके प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारा एक कैपेसिटर ऐड हो चुका है। अभी हम इस पे सिलेक्ट करके इसको राइट क्लिक करेंगे तो इंसर्ट करेंगे एक न्यू कैपेसिटर ऐड करने के लिए, न्यू पार्ट ऐड करने के लिए इसको डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ मॉडिफाई कर सकते हैं, अगर कोई मिस्टेक हो गई हो तो हम यहाँ पर मॉडिफाई कर सकते हैं। अब हम इस लाइब्रेरी को सेव करेंगे। सेव करने के लिए फाइल में ऑप्शन आया, सेव सेव कंट्रोल एस करें या सेव एस करें। हम सेव एस करते हैं। यहाँ पे ऑलरेडी Lt spice की एक स्टैंडर्ड लाइब्रेरी है, स्टैंडर्ड कैपेसिटर लाइब्रेरी है, diode है, इंडक्टर है, सभी प्रकार की लाइब्रेरी अवेलेबल है। तो हम यहाँ पे अपनी लाइब्रेरी बनाते हैं। तो my cap library, my cap library नाम से हम इसको सेव करते हैं। हमने इस पार्ट को सेव कर लिया।
अब मैं इसको यहाँ पर रखता हूँ। अब मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि स्कीमेटिक में हम स्कीमेटिक में हम ये कैपेसिटर कैसे ऐड करेंगे, कैसे लेके आएंगे, कि हमने जो पार्ट ऐड किया है वो हम यूज़ कैसे कर सकते हैं। उसके लिए फाइल पे जाएंगे, न्यू स्कीमेटिक पे क्लिक करेंगे, ठीक है। हम इसको अरेंज कर देते हैं दोनों विंडो को। तो विंडो अरेंज करने के लिए आप टाइटल विंडो यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये अरेंज हो गया। अभी हमको कैपेसिटर चाहिए, या तो आप शॉर्ट की सी यूज़ कीजिए तो कैपेसिटर आ जाएगा, अदरवाइज यहाँ पर देखिए कैपेसिटर एक हमको आ, बना हुआ है, उसका सिंबल, उस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे प्लेस करेंगे कैपेसिटर, स्केप से हम ये हटा देंगे। अब राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे आई आएगा ऑप्शन सिलेक्ट कैपेसिटर, और डायरेक्ट आपको कैपेसिटर की वैल्यू डाल के आप कैपेसिटर की वैल्यू दे सकते हैं। तो हमने जो पार्ट ऐड किया वो हमारा ऑप्शन आएगा सिलेक्ट कैपेसिटर पे। सिलेक्ट कैपेसिटर पे क्लिक किया तो हमको ये library में हमारा जो कैपेसिटर ऐड किया है three microfarad T D K film capacitor, part number ये रहा, वोल्टेज इतना जो कि इधर है, हम उसको सिलेक्ट करके ओके करेंगे। तो ये वो कैपेसिटर जो हमने ऐड किया हुआ है वो आ गया है। वैसे तो LT spice की स्टैंडर्ड library में thousands of values, thousands of part add हैं ऑलरेडी, तो हमको ज़रूरत नहीं पड़ती, हम सर्च करते हैं मिल जाता है। लेकिन अगर कोई ऐसा कैपेसिटर वैल्यूज़ है जो कि कस्टमाइज है और आप अगर चाहते हैं कि मैं उसको ऐड करूं library में, तो ये उसका वे है एक आपका खुद का एक library बनाने का। जो स्टैंडर्ड library है हम उसमें एडिट कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए न्यू स्कीमेटिक लेंगे, कैपेसिटर पे क्लिक करके कैपेसिटर प्लेस करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, सिलेक्ट कैपेसिटर पे जाएंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कंप्लीट library आ रही है। यहाँ पर अभी इस library में आप कुछ नहीं कर सकते, मैं राइट क्लिक कर रहा हूँ, कुछ नहीं हो रहा। तो इसके लिए मुझे जाना है quit and edit database. Standard library अब हमारे लिए एक्सेसिबल हो गई है, एडिटेबल हो गई है। तो अभी हम इसमें ऑप्शंस हैं हमारे पास, हम नया पार्ट जो स्टैंडर्ड library उसमें नया पार्ट इंसर्ट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो आप यहाँ देखिए, इंसर्ट करना मीन्स हम एक कंप्लीट एक नया पार्ट इंसर्ट कर सकते हैं यहाँ पर, और इस जो पर्टिकुलर पार्ट है जिस पे हम क्लिक कर रहे हैं उसको मॉडिफाई कर सकते हैं। आप सपोज कुछ वैल्यू लीजिए, इसको आ, हम इसका जो पैरासिटिक कैपेसिटेंस वैल्यू नहीं दिया, मैं कुछ डालता हूँ उसमें टेन नैनो हेनरी डालता हूँ, आप देखेंगे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो पैरासिटिक कैपेसिटेंस की वैल्यू है चेंज हो गया। तो बाद में ये सेम प्रोसेस रहेगा कि मुझे इसको सेव करना रहेगा। तो अभी मैं वापस इसको रिवर्ट कर देता हूँ, जीरो, ओके।
नाउ जो इंसर्ट और ऐड करने का प्रोसेस है, एक नया पार्ट ऐड करने का प्रोसेस है जो कि मैंने आपको कस्टमाइज में बताया, सेम प्रोसेस रहेगा। डेटा शीट से आप वैल्यूज़ डालिए, डेटा डालिए और आप पार्ट ऐड कर सकते हैं। और इंसर्ट करने इसको आप और कैपेसिटर के डेटाबेस को रिकॉर्ड को आ, एक नया इंसर्ट करना चाहते हो तो आप कैपेसिटर ऐड कर सकते हैं, इंसर्ट कर सकते हैं। तो ये हमने देखा कि स्टैंडर्ड लाइब्रेरी में हम कैसे एडिट करना है और हमको कस्टमाइज लाइब्रेरी कैसे बनानी है। तो आ, आपको ये वीडियो कैसा लगा, कितना आपके हेल्पफुल रहा, आप मुझे कमेंट करके बताइए। और आपके वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ये सीरीज़ में, इसी सीरीज़ के नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching video. Bye bye, take care.